हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम प्रॉफिट एंड लॉस का दूसरा वीडियो को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न दोस्तों, साढ़े सोलह परसेंट लाभ समेत एक वस्तु का जो बिक्री मूल्य है वो चार सौ छाछठ रुपया था। यदि उस वस्तु को तीन सौ तीस रुपया में बेच दिया गया तो कितने परसेंट का नुकसान होगा? ऐसे सवालों को दोस्तों कैसे लगाएंगे ध्यान समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम उस वस्तु का क्रय मूल्य पता कर लेते हैं। तो दोस्तों क्रय मूल्य पता करने के लिए हम इन दोनों का सहारा लेंगे। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हम जानते हैं कि एस पी बराबर दोस्तों क्या होता है, एस पी बराबर होता है सौ प्लस लाभ परसेंट बटा कितना होता है सौ, और गुणते को कितना कितना होता है दोस्तों सी पी होता है। एस पी दोस्तों कितना दिया है, चार सौ छाछठ रुपया दिया है, बराबर सौ प्लस लाभ परसेंट दोस्तों कितना दिया है, सोलह दशमलव पाँच दिया है, बटे दोस्तों कितना हो जाएगा सौ, गुणते कितना सी पी। अब दोस्तों इन्हीं को हल करके हम क्या निकालते हैं, क्रय मूल्य निकालते हैं, सी पी का मान निकालते हैं। तो दोस्तों हल करने पर क्रय मूल्य का मान कितना आ जाएगा, सी पी दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा चार सौ रुपया। तो मतलब वस्तु जो है दोस्तों वो चार सौ रुपया की थी। अब यहाँ पे ये कहता है कि इसी वस्तु को अब तीन सौ तीस रुपया में बेच दिया जाए। तो अब दोस्तों वस्तु जो है चार सौ रुपये में ख़रीदा था, तीन सौ तीस रुपये में बेचने की बात कह रहा है। एस पी बराबर तीन सौ तीस रुपया होगा। तो कितने रुपए का पहले हानि होगा दोस्तों, सत्तर रुपये का क्या होगा, हानि होगा। हमसे पूछ रहा है कि दोस्तों हानि परसेंट बताइए। तो हानि परसेंट बराबर क्या होता है, हानि गुणते सौ बटा सी पी होता है। तो चार सौ में दोस्तों तीन सौ तीस घटाएंगे तो सत्तर रुपये का हानि हुआ, और गुणते सौ बटा कितना हो जाएगा दोस्तों, सी पी हो जाएगा। सी पी कितना है, चार सौ है। तो दोस्तों डबल जीरो इससे कट जाएगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, सत्तर में जो है चार से भाग दे देंगे। तो कितनी बार जाएगा दोस्तों, ये जाएगा दोस्तों सत्रह दशमलव पाँच परसेंट। तो दोस्तों सत्रह दशमलव पाँच परसेंट का क्या होगा, इसको हानि होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक पायदान को बहत्तर रुपये में बिक्री करने पर बढ़ई को दस परसेंट की हानि होती है। यदि छियानवे रुपये में पायदान को बेचने पर उसे कितने परसेंट की लाभ या अथवा हानि होगा। दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, हम पायदान का क्रय मूल्य निकाल लेते हैं। तो क्रय मूल्य निकालने के लिए हम इस बहत्तर और दस परसेंट हानि की सहायता से क्रय मूल्य निकालेंगे। तो दोस्तों हम जानते हैं कि एस पी बराबर क्या होता है, एस पी बराबर होता है सौ माइनस हानि परसेंट बटा क्या होता है दोस्तों सौ, और गुणते क्या होता है सी पी होता है। इसी सूत्र में मान रखते हैं, बहत्तर रुपये में बेचा था, सौ माइनस हानि कितना है दोस्तों दस परसेंट बटा कितना सौ हो जाएगा, गुणते कितना सी पी। अब दोस्तों हल करेंगे तो यहाँ हो जाएगा बहत्तर गुणते सौ बटा कितना हो जाएगा, सौ में दस घटाएंगे तो नब्बे हो जाएगा, बराबर कितना सी पी। सॉल्व करेंगे दोस्तों तो सी पी का मान दोस्तों यहाँ पे कितना आ जाएगा, अस्सी रुपया आ गया। क्रय मूल्य दोस्तों पायदान का क्रय मूल्य कितना हुआ, अस्सी रुपया हुआ। अब यहाँ पे ये कहता है दोस्तों कि पायदान को आप छियानवे रुपये में बेचा जाए तो दोस्तों क्या होगा, लाभ ही तो होगा, क्योंकि अस्सी रुपये में पायदान का क्रय मूल्य है और छियानवे रुपये में बेच रहा है तो इसको क्या होगा, लाभ होगा। तो लाभ कितना होगा दोस्तों, लाभ परसेंट बराबर होता है लाभ गुणते सौ बटा सी पी। तो छियानवे में बेचा है, अस्सी में खरीदा था, तो दोस्तों घटाएं कितना जाएगा, सोलह रुपये का लाभ हुआ। तो यहाँ लिखेंगे सोलह गुणते सौ बटा सी पी। सी पी दोस्तों कितना है, अस्सी रुपया है। कैंसिल करेंगे एक जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, आठ एक का आठ, आठ दूनी सोलह हो जाएगा। गुणा करेंगे दोस्तों दस में दो का गुणा करेंगे कितना आएगा, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट का क्या होगा दोस्तों, इसको लाभ होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक दुकानदार को एक वस्तु नौ सौ उन्यासी रुपये में बेचने पर ग्यारह परसेंट की हानि होती है। यदि दुकानदार उस वस्तु को एक हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये में बेचता है तो उसे कितने परसेंट का लाभ होगा। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम इस वस्तु का क्या निकाल लेते हैं, क्रय मूल्य निकाल लेते हैं। तो क्रय मूल्य निकालने के लिए यहाँ पर सूत्र लगाएंगे, एस पी बराबर क्या होता है दोस्तों, एस पी बराबर सौ माइनस हानि परसेंट बटा क्या होता है सौ और गुणते सी पी होता है। एस पी कितना दिया है दोस्तों, नौ सौ उन्यासी दिया है, बराबर सौ माइनस ग्यारह परसेंट हानि है और बटा कितना सौ, गुणते कितना हो जाएगा, सी पी हो जाएगा। अब दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा नौ सौ उन्यासी बट गुणते सौ बराबर हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ पे इसको घटाएं कितना जाएगा, नवासी गुणते कितना सी पी। नवासी दोस्तों इसको भाग करेंगे ग्यारह बार जाएगा, ग्यारह में सौ गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, ग्यारह सौ। तो दोस्तों सी पी कितना आ गया, ग्यारह सौ रुपया सी पी हो गया। अब कहता है कि वस्तु को एक हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये में बेचता है तो लाभ कितना हुआ। पहले दोस्तों हम क्या करते हैं, एक हज़ार दो सौ बत्तीस में ग्यारह सौ को घटा लेते हैं। तो एक हज़ार दो सौ बत्तीस में ग्यारह सौ को दोस्तों घटा देंगे तो कितना आएगा, दो तीन दो में से गए एक, एक सौ बत्तीस रुपये का इसको क्या हो गया दोस्तों, लाभ हो गया। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि लाभ परसेंट कितना होगा, तो लाभ परसेंट बराबर होता है दोस्तों लाभ गुणते सौ बटा सी पी, सी पी ग्यारह सौ है। तो दोस्तों डबल जीरो जो है इससे कट जाएगा और ग्यारह से इसको कैंसिल करेंगे तो ग्यारह एक का ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, बारह में एक का गुणा कर देंगे बारह एक का बारह परसेंट, तो बारह परसेंट का इसको लाभ होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला सवाल है दोस्तों, मिस्टर राजेश सत्ताईस रुपया पचास पैसे के एक खिलौना खरीदता है और इसे अट्ठाईस रुपया साठ पैसे के लिए बेच देता है, तो परसेंटेज लाभ बताइए। तो दोस्तों लाभ निकालने के लिए क्या करते हैं, लाभ बराबर क्या होता है, S P minus C P होता है। एस पी दोस्तों यहाँ पे अट्ठाईस दशमलव छः रुपया है और सी पी क्या है, सत्ताईस दशमलव पाँच रुपया है। तो पहले इसको घटा लेते हैं, तो अट्ठाईस दशमलव छः जीरो में सत्ताईस दशमलव पाँच जीरो घटा देंगे दोस्तों, कितना आ जाएगा, जीरो एक दशमलव आठ में सात गए एक। तो दोस्तों एक दशमलव एक रुपये का क्या हुआ, इसको लाभ हुआ। अब पूछ रहा है दोस्तों लाभ परसेंट बताइए, तो लाभ, लाभ परसेंट बराबर होता है लाभ गुणते सौ, लाभ गुणते सौ बटा क्या होता है दोस्तों, सीपी होता है। सीपी कितना दिया है, सत्ताईस दशमलव पाँच जीरो रुपया। अब दोस्तों इसी को सॉल्व करते हैं, तो दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक दशमलव एक में अगर हम दो सौ सौ का गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, यहाँ पे ग्यारह सौ आ जाएगा, एक अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, बटे कितना सत्ताईस दशमलव पाँच जीरो। इसको दोस्तों सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, चार परसेंट आ जाएगा। तो चार परसेंट का इसको क्या होगा, लाभ होगा। अगला सवाल है दोस्तों, प्रत्येक पंद्रह हज़ार रुपये की दर से पंद्रह लैपटॉप खरीदे गए और सभी को दो दशमलव नौ सात लाख रुपए में बेच दिया गया, तो उसका लाभ परसेंट बताइए। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। लाभ परसेंट निकालने के लिए सबसे पहले हम ये पता कर लेते हैं कि लाभ कितना हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे एक लैपटॉप का जो कीमत है वो पंद्रह हज़ार रुपया है, तो पंद्रह लैपटॉप का कीमत कितना होगा, पहले हम इनका गुणा कर लें। तो दोस्तों पंद्रह हज़ार में पंद्रह लैपटॉप का गुणा कर देंगे दोस्तों, कितना आ जाएगा यहाँ पे, दो सौ पच्चीस आ जाएगा यहाँ पे। तो दो लाख दोस्तों यहाँ पर जाएगा दो लाख पच्चीस हज़ार हो जाएगा, दो लाख पच्चीस हज़ार रुपया हो गया। ये पंद्रह लैपटॉप का क्रय मूल्य हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों सभी पंद्रह लैपटॉप को दो दशमलव नौ सात लाख रुपए में बेच दिया, तो कितने रुपए का लाभ हुआ। तो सबसे पहले दो दशमलव नौ सात लाख रुपए में इसको दो लाख पच्चीस हज़ार को घटा लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे घटाएंगे इसको, तो दो नौ सात एक दो तीन तीन जीरो हो जाएगा दोस्तों, दो लाख सत्तानवे हज़ार हो जाएगा। और दो लाख सत्तानवे हज़ार में दोस्तों घटाएंगे कितना, दो लाख पच्चीस हज़ार को हम घटा देंगे। तो घटाने पर कितना लाभ होगा पहले वो निकाल लेते हैं। तो लाभ कितने का हुआ दोस्तों, बहत्तर हज़ार रुपये का क्या हुआ, इसको लाभ हुआ। अब लाभ परसेंट पूछ रहा है, तो लाभ परसेंट होता है लाभ गुणते सौ बटा क्या होता है दोस्तों, सीपी होता है। सीपी कितना है, दो लाख पच्चीस हज़ार है, दो लाख पच्चीस हज़ार है। तो एक दो एक दो एक दो। अब दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा सात सौ बीस बटा कितना, दो सौ पच्चीस हो जाएगा। इसको दोस्तों कैंसिल करेंगे कितना आ गया यहाँ पे, बत्तीस परसेंट आ जाएगा। तो बत्तीस परसेंट का क्या होगा, लाभ होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला सवाल है दोस्तों, एक वस्तु का विक्रय मूल्य एक हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपया है और इसका क्रय मूल्य एक हज़ार तीन सौ पचास रुपया है, तो इसका लाभ परसेंट बताइए। कैसे लगाएं दोस्तों, ध्यान समझिएगा। लाभ परसेंट निकालने के लिए सबसे पहले एसपी में से सीपी को घटा घटा लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एसपी कितना दिया है, एक हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपया दिया है और सीपी कितना है, एक हज़ार तीन सौ पचास रुपया। तो घटा देते हैं पहले दोस्तों, देखते हैं कितना लाभ हुआ है। तो दोस्तों इसको घटाएंगे कितना जाएगा, एक सौ आठ रुपया। तो एक सौ आठ रुपया का इसको लाभ हुआ है। अब पूछ रहा है लाभ परसेंट बताइए, तो लाभ परसेंट होता है दोस्तों लाभ गुणते सौ बटा कितना होता है, सीपी होता है। सीपी तेरह सौ पचास दिया है, एक शून्य कट जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों इसी को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, आठ परसेंट आ जाएगा। तो आठ परसेंट का इसको क्या होगा, लाभ होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक दुकानदार क्रिकेट के बल्लों को इस प्रकार बेचता है कि पैंतीस बल्लों का जो विक्रय मूल्य है वो पचास बल्लों के क्रय मूल्य के बराबर है, तो उसका लाभ परसेंट बताइए। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे पैंतीस पैंतीस बल्लों का जो एसपी है वो पचास बल्लों के सीपी के क्या है दोस्तों, बराबर है। तो सबसे पहले दोस्तों हम सीपी और एसपी का रेशियो निकाल लेते हैं। तो ये हो जाएगा पैंतीस बटा पचास हो गया, बराबर कितना बचेगा, सीपी बटा एसपी बचेगा। तो दोस्तों पैंतीस में इसने ख़रीदा है और पचास में बेचा है, तो दोस्तों कितने का लाभ हुआ, पंद्रह का लाभ हो गया। अब पूछ रहा है कि लाभ परसेंट बताइए, तो लाभ परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, लाभ गुणते सौ बटा सीपी करते हैं। लाभ कितना है दोस्तों, इन दोनों घटाएंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह, पंद्रह गुणते सौ बटा सीपी कितना है दोस्तों, सीपी यहाँ पे पैंतीस है। इसको दोस्तों सॉल्व करते हैं, पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, तो तीन सौ बटा कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। अब दोस्तों तीन सौ में यदि हम सात सौ के भाग करते हैं तो कितना आ जाएगा, लगभग दोस्तों ये आ जाएगा बयालीस दशमलव बयालीस दशमलव आठ तीन परसेंट का इसको क्या होगा, लाभ होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, सोलह परसेंट लाभ के साथ एक वस्तु का विक्रय मूल्य चार सौ पैंतीस रुपया है। यदि वस्तु को तीन सौ तीस रुपये में बेचा जाता तो हानि परसेंट कितना होगा। कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले वस्तु का हम क्रय मूल्य निकाल लेते हैं। क्रय मूल्य निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे सूत्र लगा देंगे, विक्रय मूल्य बराबर होता है सौ प्लस यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों लाभ परसेंट बटा कितना, सौ गुणते सीपी होता है। तो एसपी कितना दिया है दोस्तों, चार सौ पैंतीस दिया है, बराबर सौ प्लस लाभ परसेंट कितना है, सोलह बटा कितना, सौ गुणते सीपी हो जाएगा। अब दोस्तों इसी को सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो सॉल्व करने पर सीपी कितना आ जाएगा, तीन सौ पचहत्तर रुपया ये सीपी आ जाएगा। तीन सौ पचहत्तर रुपया क्या हो गया दोस्तों, सीपी हो गया। अब कहता है कि इसको तीन सौ तीस रुपये में बेच दिया जाए। एसपी कितना है अब, तीन सौ तीस रुपया। तो दोस्तों तीन सौ पचहत्तर रुपया का इसका क्रय मूल्य है और तीन सौ तीस रुपया इसका विक्रय मूल्य है। तो दोस्तों हानि कितना हुआ, इन दोनों क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो पाँच हो जाएगा, सात में से तीन के कितना हो गया चार, पैंतालीस रुपया की इसको क्या हो गया, हानि हो गया। अब दोस्तों हानि परसेंट निकालना है, तो हानि परसेंट बराबर होता है हानि गुणते सौ बटा सी पी होता है। हानि कितना दिया है पैंतालीस गुणते सौ बटा सी पी कितना है दोस्तों तीन सौ पचहत्तर है। अब दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों इसको पाँच से काटेंगे तो पाँच नवा पैंतालीस हो जाएगा, और इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पाँच सते पैंतीस हो जाएगा, पचास पच्चीस हो जाएगा। तो यहाँ बचा कितना दोस्तों, नौ गुणते सौ बटा पचहत्तर, नौ गुणते सौ बटा कितना पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर हो जाएगा, पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, तीन एक का तीन, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, तीन में चार गुणा करेंगे दोस्तों कितना आएगा, बारह परसेंट का इसको क्या होगा, हानि होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एक वस्तु बेचकर मदन ने उसके क्रय मूल्य के एक चौथाई के बराबर लाभ अर्जित किया। यदि उसने इसे तीन सौ पचहत्तर रुपये में बेचा तो क्रय मूल्य कितना था। कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है दोस्तों, लाभ जो हो रहा है यहाँ पे लाभ हो रहा है क्रय मूल्य का एक चौथाई भाग। तो क्रय मूल्य को दोस्तों हम मान लेते हैं यक्स, तो यक्स बटा चार हो जाएगा। लाभ कितना हुआ, यक्स बटा चार हुआ। और यहाँ पे सेलिंग प्राइस तीन सौ पचहत्तर रुपया दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे सूत्र लगा देते हैं, लाभ बराबर क्या होता है, लाभ बराबर होता है S P minus C P होता है। तो दोस्तों लाभ कितना आया, एक्स बटा चार आया, बराबर एस पी कितना है तीन सौ पचहत्तर माइनस सी पी को दोस्तों हमने एक्स माना है, इसी एक्स का मान दोस्तों हम निकाल लेते हैं। तो ये हो जाएगा एक्स बटा चार माइनस एक्स इधर आएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा, बराबर तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, चार इसमें लघुत्तम ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस चार एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ बचेगा पाँच एक्स बटा चार बराबर कितना, तीन सौ पचहत्तर बचेगा। पाँच तो दोस्तों इसको कैंसिल कर देते हैं, तो एक्स बराबर कितना होगा, चार गुणते पाँच सत्ते पैंतीस पचास पच्चीस हो जाएगा। अब गुणा कर देते हैं दोस्तों, चार पंचे बीस हो जाएगा, चार से अट्ठाईस दो तीस हो जाएगा। तो दोस्तों उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, तीन सौ रुपया है, तो तीन सौ रुपया इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपये में बेचने पर पाँच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, एक गेंद का क्रय मूल्य कितना होगा। कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, इस सत्रह गेंद को इस पाँच गेंद में क्या कर देते हैं, घटा देते हैं। तो सत्रह में दोस्तों पाँच घटाएंगे कितना आएगा, बारह गेंद। आप क्या करेंगे, एक गेंद का क्रय मूल्य पूछ रहा है, तो दोस्तों एक गेंद का क्रय मूल्य निकालने के लिए सात सौ बीस में इस बारह से भाग कर देंगे, तो बारह छम कितना हो जाएगा, बहत्तर रुपया। बारह छम बहत्तर, साठ रुपया दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।